Hello Friends, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel T L medic पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे जैसा कि कई लोगों में अचानक dil ki dhadkan तेज़ हो जाती है और ऐसा लगता है कि बस उनकी जान अभी निकल जाएगी, ऐसा लगता है कि बस उनकी जान चली जाएगी। दोस्तों जैसे कभी ज़्यादा ओवर थिंकिंग हो गई या ज़्यादा सोचने लगे तो ये समस्याएं आ जाती हैं, या कहीं कोई बात हो गई या ऑफिस गए उनके बॉस ने उन्हें कुछ कह दिया, या आप कहीं फंक्शन में जाने वाले हैं या ऐसी जगह जाने वाले हैं जहां आपको बात करनी पड़ेगी या अनजान जगह है, तो आपको थोड़ा नर्वस फील होता है। तो ज़्यादातर लोग मुझसे यही बताते हैं कि जब हम ऐसी जगह जाते हैं जहां अनजान लोग होते हैं या अनजान जगह होती है तो हमारे dil ki dhadkan तेज़ हो जाती है और लगता है कि हम अभी मर जाएंगे। पल्स रेट बहुत हाई हो जाती है। उस टाइम पर ये सिम्टम्स जो होते हैं dipression के होते हैं। अगर आपको हल्का सा भी dipression होता है तो ये समस्याएं आ जाती हैं। तो दोस्तों इस समस्या से छुटकारा पाने का मैं एक अचूक उपाय आपको बताऊंगा जो बहुत ही बेहतरीन वर्क करता है। और दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं कि ये उपाय होम्योपैथिक है, ना ये अंग्रेजी है और ना ये आयुर्वेदिक है। ये होम्योपैथिक उपचार है और ये उपाय इतना सटीक लगता है, इसको अगर आप कर लेते हैं तो ये आपके dipression को कंट्रोल कर देगी। अगर आप इसका प्रयोग एक महीना तक कर लेते हैं तो आप इस समस्या से बिल्कुल छुटकारा पा जाएंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको बता दूं इसमें कौन कौन सी दवा का प्रयोग करना है। तो दोस्तों आपको इसमें लेना है Phaseolus thirty C H potency में, और दोस्तों इसमें जो दूसरी मेडिसिन लेनी है वो है रेस्क्यू रेमेडी। इसका मतलब होता है बचाने वाली दवा। ये जितने भी mansik_rog होते हैं या घबराहट होती है, जितनी भी समस्याएं होती हैं, रेस्क्यू रेमेडी होम्योपैथिक के टॉप क्वालिटी की दवाओं में से एक है, बहुत ही अच्छी दवा है। तो आपको क्या करना है, तो इसको भी आपको थर्टी सी एच पोटेंसी में लेना है। रेस्क्यू रेमेडी और फैसियोलस दोनों मेडिसिन आपको लेनी है। अब इनको दो दो बूंद सुबह शाम आपको लेना है। दो दो बूंद डायरेक्ट टंग में सुबह शाम आपको लेना है। दोनों दवाओं के बीच में आपको दस दस मिनट का अंतर रखना है। दस मिनट के अंतराल पे आपको दवाओं का यूज करना है। इनका किसी भी प्रकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बहुत ही नॉर्मल और बहुत ही अच्छी दवाएं हैं। सुबह शाम लीजिए, आपकी सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी पूरी तरह से। उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो में दी हुई जानकारी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आती रहेंगी जो आपके लिए हेल्पफुल होंगी। Thank you.